दोस्तो नमस्कार स्वागत है आप सभी का अपनी यूटूब चैनल पीके एजुकेटर में दोस्तो आज की ये वीडियो काफी इंपोर्टेंट है उन सभी स्टुडेंट्स के लिए जो की स्कॉलर्शिप का फार्म फिल किये हैं लेकिन अभी तक स्कॉलर्शिप नहीं आई है या उनके फार्म में कोई गड़बड़ी है तो उसके लिए वीडियो काफी इंपोर्टेंट होने वाली है तो सायोग के नाम पर कहीं आप पैसे ना दे तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं लेकिन उससे पहले दिया आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे साथ ही बेल आइकन को प्रेस करिए यूपी स्कॉलर्शिप से जूड़े किसी भी अपडेट के लिए तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट तो दोस्तो समाज कल्यार विभाग की तरफ से अफिस्यल नोटिस जारी की गई है तो वो मैं आपको लाइब दिखाने वालों आपको करना क्या है स्कॉलर्शिप की जो आफिस्यल वेफ साइट है उस पर आपको चले जाना है स्कॉलर्शिप डाट यूपी डाट नाइसी डाट इन पर ठीक है तो इस पर जब आप जाएंगे तो यहां पर आपको पूरी आफिस्यल नोटिस मिल जाएगी और आपको बात करें कि कुछ चैन स्कॉलर्शिप या फिस्व आपसी नहीं दिला सकता अगर बजट यहां से खतम हो चुका है किसी भी कटेगरी का तो यहां पर एक विसेश सूचना देखिए समाज कल्यार विभाग की यह कि संस्थर द्वारा आउसेश आवेदन अग्रसाडित करने के अंतिमतित जो थी वह 5 फरवरी थी यानि जिनके फार्म फार्वर्ड नहीं हुए थे उनको 5 फरवरी तक फार्म को फार्वर्ड करना था ठीक है और चलिए जो समाचार पत्र की न्यूज है वो भी आपको दिखा देते हैं कि क्या न्यूज है पूरी न्यूज आपको पढ़के सुनाएंगे इस 5 फरवरी चलिए चलते हैं न्यूज की तरफ तो दोस्तों देखिए ये न्यूज है आपके सामने 10 लाख होबी सी चात्रों की सुल्क पृति पूर्टी पर छाया संकट फासा पेज पिछड़ा और कलनाड विभाग ने 900 करोड रूपाय और मांगे बजट मिलने के बाद ही जब आपनृट हो पाएंगे बचे चात्रिस के पहले में हमने अल्रेड़ी आपको बता दिया ठकि दसलाग चात्र वन्चित हो रहे हैं लेकिन इसमें देखे जो 900 करोड और 200 करोड का था इसमें उसको हम आपको बता दें क्या है मैं न्यूज ये बता दें हम आपको किस्थ सब्सक्राइब देने के लिए करीब 900 करोड रुपए की मांग की है यानि यदि 900 करोड रुपए मिले तभी सभी चात्रों को फीसवापसी हो सकती है अन्नता चात्रों से सजरूर रह जाएंगे ठीक है और इतनी धनराज वर्तमान बित्ती वर्स में मिलना मुश्किल है ये भी कह गया है बित्त विभाग से 200 करोड रुपए मिलने की उमीद जताई जा रही तो अगर 200 करोड रुपए मिल गए तो 1-2-5% नीचे हो जाएगा 65 तक वालों को भी फीसवापसी मिल सकती है इतनी धनराज से डेर से 2 लाख चात्रों को ही योजना कलाब मिल पाएगा पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग के अपर मुख सच्यू महेश कुमार बताया नहीं गुपता ने बताया कि जितना बजट उन्हें मिला था उससे मेरिट के अधार पर चात्रों की सुल्क प्रतिपूर्थी कर दी गई यानि कि अब OBC यानि पिछड़ा और कल्याण विभाग के पास अब एक भी बजट से नहीं है तो अब OBC के चात्रों को इसलिए करेक्शन का मौका भी नहीं दिया गया कि उनको फार्म वेरिफाइड करवा भी देंगे तो कोई मतलम नहीं कि विभाग के पास बजट ही नही है तो आप लोग बिल्कुल ऐसे जहां से में आएं यह बजट अधारित स्कीम होती है अगर बजट रहेगा तो आएगी बजट नहीं रहेगा तो कोई नहीं आपको स्कॉलर्शिप और फिस्वाप सी दिला सकता है तो उमीद करता हूँ आपको चीजे क्लियर हो गई होगी वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें दोस्तों किसा सेर करें चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूनें